कज़ा, पंचिंग मसीन खरीच सकते हैं और इस मसीन चื extremondries खरीदबार को सकते हैं को फिर अप अलग लग फॉंपनी यहां कि पालिवीड फे और उनके सीट अपने हां काट पर सीट का 50 पैसे से 1 रुपय तक चार्ज करते हैं और इस मसीन को उनके फैमिली मेंबर का हर इंसान चलाता है और 8 घंटे काम करके 10-15,000 स्विक्स बड़ी असानी से काट लेते हैं दोस्तों वीडियो में जो प्रिंटड शिर्ट करते हैं वो पेपर कपके ब्लैंक है यारनी इसी कटे हुए ब्लैंक की मदद से पेपर कब तियार होते हैं और दोस्तों और बात करें इस मसीन की ज wolves त्यार करनेगी तो Since Me Juicy जरी अब बहुत सवरे coming क्यार कर सकते हैं नहीं तो और फिस स्कुरिट के 108 वह पॉक्स बनाने के जडिक अधीज करदेगा चोपी और बिजनस चल जाने के बाद प्रिंटीग मशे만-क्रki चरीज करें और नहीं ने मदद से और भी तरह के बोक्स बना सकते हैं हमें मसीन में कवर्ड डाई से करनी होती है और पेपर स्यल् faithful को इस मती डालना होता है और उस डाई की मदद से ही मसीन ध्क को बॉक्स के अकार में कार्ठ देती है जैसा कि आप तो वीडियों में दिख रहा है ऐसे box हमारे या साधी, party, function में बहुत जादा यूज़ किये जाते हैं या फिर हम अलग-अलग hotel, restaurant, sweet shop, bakery shop से order ले उनके brand के box त्यार कर सकते हैं या sweet box के अलावा और भी अलग-अलग तरह के box इस machine के द्वारा बना market में बेश सकते हैं दोस्तों अगर आप थोड़ी marketing के ध्यान दे और कुछ अच्छे customer बना ले अपनी local market में तो आप बहुत जल्द अपने business को grow कर सके हैं और उसके लिए आपको उनकी requirement पता करनी होगी और उसके हिसाफ से box को त्यार करना होगा और इसके साथी साथ अपने area के wholesaler और distributor से भी contact कर उनके जरिये भी business को promote करना होगा और दोस्तो मेरा दावा आएगी थोड़ी सी मेहनत planning और अच्छे marketing के जरिये अब बहुत जल्दी अच्छी कमाई कर सकते हैं पर दोस्तो अगर बात करें इसे बनाने में लगने वाले raw materials की तो इसका main raw materials paper है और यह paper आपको बजार में 20 rupees से 40 rupees पर kg तक मिल जाएगा और इसे आप अपनी जुरूत के हिसाब से खरीज सकते हैं paper अलग लग GSM में आते हैं और अगर हम कम GSM वाले paper खरीदते हैं तो वो सस्ते मिलेंगो ज्यादा GSM वाले में हैं और हमें जैसा box बनाना हो उस box की quality के इसाब से यह paper हम बजार से करीज सकते हैं और नॉर्मली बजार में जो box लिखे हैं वैसे box आप ठीक के जी paper के जरी 500 से 700 पीज बना सकते हैं जैसे कि paper का GSM कितना है और paper की seat से आपकी restage कितनी जा रही है इसलिए मैंने केवल एक अनुमान बताया है तो यह machine आपको अलगलग production capacity के साथ अलगलग price में मिल जाएगी है और market में यह machine अलगलग size और production capacity के साथ उतलब्द है जैसे 20 inch into 26 inch, 22 inch into 32 inch, 25 inch into 70 inch, 32 inch into 42 inch या 40 inch इन्ट बासर टीम और market में जो machine है वो एक घंटे में 800 बार punch करने के से लेके 3000 तक punch कर सकते हैं और machine का price भी उसके size और production capacity के हिसाब से कम और ज़्यादा होता है इसलिए आप अपने budget के हिसाब से यह machine खरी सकते हैं और machine में electronic panel लगा होता है जिसके जरी आप punch करने की timing भी set कर सकते हैं कि कितने second के बाद यह machine punch करें और आप इस machine के जरी paper seats के अलावा रबोर्ट, leather, punch robot, duplex board, cardboard, PVC और classic seat को भी काट सकते हैं और अगर भात करें इस machine की training की तो इसे operate करना ज्यादा मुस्किल नहीं है आपको उस दिन की training के बाद इस machine तो बड़ी असानी से operate कर सकते हैं और नहां से आप यह machine खर देंगे आपको training भी वहीं से मिल जाएगे दोस्तो आपको इस business को शुरू करना में कोई भी दिकरत आती है या कोई भी information चाहिए तो आप उनसे comment करके भी बता सकते हैं उनसे होग